Volunteered का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Volunteered का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो किसी चीज़ को वॉलंटियर किया गया हो उसको हम एडजेक्टिव के रूप में Volunteered कह सकते हैं। इसके अलावा Volunteered जो है वो वॉलंटियर का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि वॉलंटियर की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Volunteered. और वॉलंटियर का अर्थ होता है स्वेच्छा से काम करना, यानी कि बिना पैसे के अपनी मर्ज़ी से किसी चीज़ में सहायता करने के लिए काम करना, अपने आप कहना, अपने आप से पेश करना, कहना या इच्छापूर्वक देना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने स्वेच्छा से चालक के रूप में काम किया तो आप कहेंगे I volunteered to act as chauffeur. I volunteered to act as chauffeur. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने इच्छापूर्वक स्कूल में पढ़ाना शुरू किया या उसने बिना पैसे लिए या स्वेच्छा से स्कूल में पढ़ाना शुरू किया तो आप कहेंगे she volunteered to teach in the school. She volunteered to teach in the school, यानी कि उसने बिना पैसे लिए फ्री में स्कूल में पढ़ाना शुरू किया।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।